Mahendra Singh Dhoni finishes off in style and India lift the World Cup after 28 years. आखिरी बार जब इस वेन्यू पर ये मुकाबला हुआ तो ये लाइन सुनाई दी गई थी और 150 करोड़ की आबादी वाले इस देश ने रोंगटे खड़े कर दिए थे। जी हाँ, महेंद्र सिंह धोनी का वो छक्का अप्रैल की दो तारीख, साल था 2011, 2 नवंबर है आज, किंग खान का बर्थडे है आज। आज आइकॉनिक मैदान है वानखेड़े का और आज मुकाबला इंडिया वर्सेस श्रीलंका। 12 साल पहले की अगर मैं बात करता, हम्म, मतलब मुझे भी नहीं पता मैं क्या बोलता, और मैं कहते हैं ना लफ्ज कम पड़ जाते हैं कई बार, तो ये वो वाली मोमेंट हो जाती। खैर, ये मुकाबला है एक ऐसी टीम जो अभी तक हारी ही नहीं है, दूसरी टीम जो तलाश कर रही है अपने स्पॉट की चैंपियंस ट्रॉफी के लिए, क्योंकि आपको टॉप सेवन में फिनिश करना होगा। आठ टीमें जाएंगी, लेकिन पाकिस्तान पहले से तय है उसमें, क्योंकि होस्ट कर रही है। तो ऐसे में ये मुकाबला थोड़ा सा दिलचस्प होता हुआ नजर आ रहा है। टीम इंडिया की बात करूंगा, बात करूंगा प्लेइंग इलेवन की, बात करूंगा मैदान की। मैदान की बात करूं तो हाई स्कोरिंग ग्राउंड है। अगर टीम इंडिया या श्रीलंका दोनों में से कोई पहले बैटिंग करेगी तो रन्स तो बनने वाले हैं, रन्स बहुत बनने वाले हैं इस ग्राउंड पे। हालांकि अगर मोहम्मद सिराज का वो प्लान ना हो, याद है ना फाइनल जो हुआ था एशिया कप का, छह विकेट ले गए थे, मुकाबला ही खत्म कर दिया था बहुत जल्दी। मतलब इतनी जल्दी तो हमें उम्मीद भी नहीं थी कि क्या करेंगे वो। श्रद्धा कपूर की स्टोरी आ गई थी, भाई सिराज आप ही बता दो अब बाकी दिन के साथ मैं क्या करूं। तो इस तरह की स्टोरीज आ सकते हैं अगर इंडियन बॉलर्स का प्लान कुछ और हुआ तो। बाकी तो ग्राउंड तो भैया बिल्कुल हाई स्कोरिंग है। अगर प्लेइंग इलेवन की बात करूं तो टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन बहुत सॉर्टेड है। एक बार फिर से हार्दिक पांड्या अवेलेबल नहीं है, यानी कि सेम इलेवन के साथ जाएंगे जो इंग्लैंड के अगेंस्ट थी। एक बार फिर से Rohit Sharma, शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, के एल राहुल, सूर्यकुमार यादव, रविंद्र जाडेजा, कुलदीप यादव और फिर सिराज, शामी, जसप्रीत बुमराह। यानी कि बहुत प्यार से आपकी इलेवन बनती जा रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। वहीं अगर श्रीलंका की बात करें तो फिर से एक सॉर्टेड इलेवन है। आ, इसमें आप देखेंगे निसांका को ऊपर देखेंगे, परेरा की जगह कुनारत्ना आ सकते हैं, वो खेलेंगे, और उसकी जगह फिर नंबर तीन पर कुशल मेंडिस कप्तान साहब आ जाएंगे, फिर सदीरा समर विक्रमा, भाई ये खिलाड़ी अलग टैलेंट लेके आया है। फिर असलंका, डीडीएस, एंजेलो मैथ्यूज, दुष्मंता चमीरा, दुनित वलीलागे, कसुन रजिता और मधुशंका। सबसे शानदार पावर प्ले में विकेट इसी के नाम है श्रीलंका की तरफ से, तो आप कह सकते हैं कि अच्छा टोटल बनता नजर आ सकता है। ये तो हो गया बात वेदर अपडेट की, क्योंकि बहुत साफ रहने वाला है, तो आपको वेदर पता है बिल्कुल साफ है, इलेवन पता है क्या होने वाली है, आपको स्कोर पता है क्या बनने वाला है। सवाल आता है कि वो कौन सा खिलाड़ी है जो सबसे ज्यादा उम्मीदें लेकर आ सकता है। आप कहेंगे Rohit Sharma, शायद नहीं, क्योंकि वानखेड़े में उनका रिकॉर्ड भैया पिछले 10 20 16 का रहा है, तो उनसे थोड़ी सी उम्मीद है कि वो इस रिकॉर्ड को बेहतर कर सकते हैं। बाकी विराट कोहली उनचासवां शतक हर कोई उम्मीद लगा के बैठा है कि देखने को मिल जाए, ताकि पाँच नवंबर को जब वो अपने बर्थडे के दिन साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट कोलकाता के ईडन गार्डन में खेलें तो रिकॉर्ड तोड़ पाए। बराबरी करने की सबको उम्मीद है। Sri Lanka की तरफ से देखूं तो एक बार फिर से कुशल मेंडिस कप्तान साहब पे बहुत ज़्यादा उम्मीदें रहेंगी, टिकी रहेंगी। इसके अलावा एंजेलो मैथ्यूज एक्सपीरियंस खिलाड़ी सबसे ज़्यादा, उन पर बहुत सी निगाहें रहेंगी। बॉलर्स की बात करूं तो शामी एक बार फिर से पिक ऑफ द बॉलर्स हो सकते हैं आज के। उधर से मधुशंका पूरे पूरे दावेदार हैं। आपको क्या लगता है इस मुकाबले में क्या होने वाला है? क्या विराट कोहली का उनचासवां शतक आएगा? मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।